दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं और इसलिए हमने आज अपने चैनल का नाम भी बदल दिया है, RealQuickAnalysis से बदल के कर दिया है मजेदार एनालिसिस, ताकि चैनल का नाम समझने में लोगों को जो दिक्कत आती थी वो समस्या का निदान हो जाए। उसी क्रम में दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे कि Indian Army ने भैया जी किसानों के हित में कौन सा निर्णय लिया है और कांग्रेस पार्टी जो किसान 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 कह के सरकारों पे सरकार बनाती रही, उसने किसानों की पीठ में छुरा कैसे घोंपा, चर्चा करेंगे। साथ में भाई साहब biofuel हम एक्सपोर्टर बन गए हैं भैया जी, देख लो मोदी सरकार की पॉलिसी का जवाब। दूसरा भैया चीन की जो इन्वॉय है भारत में, मैडम है गोरी, उनका स्टेटमेंट आया है, उसके पीछे जो जाल बिछा हुआ है साजिशी, चर्चा करेंगे। साथ में भैया Accenture का गाइडेंस आ गया है, जॉब फायरिंग चल रही है भैया जी, बहुत बुरी खबर है, दिमाग खराब हो गया उसको पढ़ के। साथ में भैया जी फ्यूचर्स एंड Option को लेकर एनएसई ने एक नया निर्णय लिया है। ये जो घटनाक्रम है वो हमारे स्टूडेंट्स जो फ्यूचर्स एंड Option कोर्स के हैं उनके बेहद काम का है। तो भैया जी ये जो हर घटनाक्रम है एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। अब दोस्तों आपको तो जानकारी है, गांधी परिवार ने गरीबी हटाने के नाम पे सरकारों के बाद सरकारें बनाई, लेकिन गरीबी हटी क्या? नहीं हटी। असलियत क्या है? असलियत ये है कि भैया भारतीय आर्मी आज से 50 साल पहले तक अपने जवानों को, अधिकारियों को ज्वार, बाजरा, मक्का का आटा खिलाती थी, इसी का इस्तेमाल खाने में किया जाता था। लेकिन 50 साल पहले जो है बंद कर दिया, बोले नहीं सिर्फ गेहूं का आटा ही खाओ। परिणाम स्वरूप क्या हुआ भैया जी, भारतीय किसान जो गरीब थे, जो कि गेहूं की जगह बाजरा का, रागी का, ज्वार की खेती करते थे, उनके पेट पे तो लात पड़ गई। दूसरा, भारतीय सैन्य बलों के स्वास्थ्य पर आपने सवालिया निशान लगा दिया, क्योंकि ज्यादातर जो सैनिक होते हैं वो गांव से आते हैं। अब गांव में उन्होंने अपने घर में खाया ज्वार बाजरा, अब आप जो है जब सेना में आ गए तो आप खिला रहे हो उनको गेहूं का आटा, तो गेहूं का आटा तो उतना पौष्टिक नहीं होता, उसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट नहीं होते। तो इन्होंने एक तीर से अनेक शिकार किए, भारतीय सेना को भी घायल किया और भारतीय किसानों की तो कमर तोड़ दी। लेकिन अब Indian Army क्या कर रही है? नहीं भाई साहब, अब तो भारतीय जवानों को, सैन्य अधिकारियों को, सबको भैया जी ज्वार, बाजरा, रागी, millets खिलाई जाएंगे। उनका पोषण बेहद बेहद जरूरी है। और स्वाभाविक है जब इतनी बड़ी सेना खरीदारी करेगी तो इससे भारतीय किसानों की आय भी बढ़ेगी। अब दोस्तों देखिए, इथेनॉल की चर्चा होती है कि साहब 10% मिला दो, 20% मिला दो, 15% मिला दो, ये सब देश की जरूरत को हम पूरा कर रहे हैं, लेकिन वो दिन चले गए, खत्म कहानी। अब देखो आप, हम biofuel, इथेनॉल वगैरह का एक्सपोर्ट भी करेंगे, लेकिन ध्यान दीजिए भारत सरकार ने क्या कहा है कि भैया जी एक्सपोर्ट तो करो, लेकिन फ़ीड स्टॉक भी विदेश से आना चाहिए। मतलब कि जैसे मान लो इथेनॉल का उत्पादन करना है तो मक्का आपका विदेश से अगर आप लेके आ रहे हो तो आप उस मक्के से जो इथेनॉल बनाओगे उसको बाहर भेज दो, कोई दिक्कत नहीं, हमें कोई दिक्कत नहीं। इससे हुआ क्या, जो हमारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन SEZ हैं, उनमें लगी हुई बायो रिफाइनरीज हैं, उनका कारोबार बढ़ेगा। वो दुनिया भर के देशों से खाद्यान्न मंगाती रहेंगी, उससे भैया इथेनॉल बना के वहीं से वहीं भेज देंगी। इससे हमें क्या लाभ है? एक तो विदेशी मुद्रा आएगी, बहुत अच्छी बात है वो। साथ में हमारे देश में इथेनॉल प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी खड़ी होगी, जिसका इस्तेमाल हम भी कर सकेंगे, स्वाभाविक है। तो ये जो पूरा कदम है भारत सरकार का पॉलिसी लेवल पर, वो देखते ही देखते भारत को, जो कि एक कच्चे तेल का, एनर्जी का इंपोर्टर है, हमें एक्सपोर्टर में तब्दील कर रहा है। बहुत बढ़िया घटनाक्रम है ये। अब दोस्तों, इन मैडम की शकल पे मत जाओ आप। आपने वो गाना सुना है ना, भोली सूरत दिल के खोटे, नाम बड़े और दर्शन छोटे। तो ये मैडम गोरी ज़रूर हैं, लेकिन इनके दिल भी काले हैं। क्यों भाई साहब? मैडम क्या बोल रही हैं भैया जी कि चीन और भारत दोनों में से कोई युद्ध नहीं चाहता। तो मैडम बात तो सही है, वॉर तो हमको किसी को नहीं चाहिए, लेकिन फिर मैडम ने क्या कहा कि भैया जी रिलेशनशिप नॉर्मल कर लो दोनों देशों के बीच। भैया यही आपत्ति है हमें, जब तक सेनाएँ एलएसी पर खड़ी हैं तब तक रिलेशनशिप नॉर्मल ना हो पाएगा। मैडम पीछे हटिए आप। हम लोगों को क्या नेपाल का ओली समझ लिया है आपने कि आपकी गोल गोल बातों में हम फंस जाएँगे? ये ना हो पाएगा मैडम, पीछे हटो पीछे हटो तब मजा आएगा। दूसरा, मैडम ने एक बात अच्छी स्वीकारी है, क्या कि बोले भारत ने भी बोले पिछले कुछ सालों में बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है। तो हमने मैडम से कहा कि मैडम हमें ना बताओ, हम सबको तो पता है। अरे राहुल गांधी वो जो है चुप चुप के आते होंगे चाइनीज एम्बेसी में मुलाकात करने के लिए, उन्हें बता दियो ये बात कि भैया मोदी ने बहुत बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है। आप कहोगी, प्यार से समझाओगी राहुल बाबा को तो शायद उनको समझ में भी आ जाए कि जो मोदी है, जो मोदी है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने में तुम्हारी रूह कांपती थी, उससे बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर मोदी साहब ने खड़ा किया है। और आज देख लो चाइनीज एम्बेसडर भारत में बैठ के स्वीकार कर रही हैं इस बात को कि भैया जी जलवा खेद दिया मोदी ने बॉर्डर एरियाज में। इसी बीच भैया यूके में देखो, यहाँ जो है बुधवार को, मतलब कल जो है हुए थे बहुत ज्यादा विरोध प्रदर्शन, लेकिन उनको कंटेन कर दिया गया, नियंत्रण में रखा गया। क्यों भैया जी कह रहे हैं साहब भारत और यूके के बीच संबंध बहुत मजबूत हैं, फल फूल रहे हैं, हमें जो है मिशन की सुरक्षा की व्यवस्था करनी है, सब मिशन की हम प्रोटेक्शन करेंगे, ये unacceptable है। हमने कहा कि अब जो है सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली, अब तुम हमें ज्ञान ना दो। मोदी साहब ने कल जो है बैरिकेड हटा दिए थे, सो इनके दिमाग की बत्ती जल गई भाई साहब। पता पड़ गया कि यहाँ में ये उड़ी टड़ी करने वाला आदमी बैठा है। और भैया ब्रिटेन के लोगों ध्यान से सुनिएगा, अगली बार अगर गुस्ताखी हुई कोई सुरक्षा में तो भैया जी सिर्फ बैरिकेड नहीं हटाए जाएंगे, क्या कुछ हम कर सकते हैं तुम भैया सोच भी नहीं सकते। इसलिए इसलिए भाई साहब वो क्या कहते हैं, कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे। इसी बीच भैया एनएसई ने एक निर्णय लिया है, ये एनएसई का ये निर्णय फिजिकल डिलीवरी से जुड़ा हुआ है। तो होता क्या है, एक do not exercise का ऑप्शन होता था जिसके अंतर्गत ट्रेडर ब्रोकर को बताता था कि भैया जी हम जो है फिजिकल डिलीवरी लेने वाले लोग नहीं हैं, हमारा सौदा काट दियो। और जो है ये काम में आता था कब, जब आप स्टॉक्स के फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस करते थे। तो अब एनएसई ने क्या कहा है कि भैया ये do not exercise का ऑप्शन हट जाएगा। मतलब अगर आप स्टॉक के एफएनओ करते हो तो भैया जी अगर सौदा आपका खड़ा है एक्सपायरी के दिन तो भैया डिलीवरी देनी लेनी पड़ेगी ही पड़ेगी, मतलब फटका लग सकता है। होगा क्या भैया, स्टॉक एफएनओ में लिक्विडिटी नहीं होती, मार्केट में खरीदने बेचने वाले नहीं होते, तो यदि आप सौदा नहीं काट पाए गलती से, मान लो आप डिले करते रहे, लास्ट के पांच दस मिनट में एक्सपायरी के दिन सामने वाली पार्टी नहीं मिली तो आपका सौदा नहीं कटा, खड़ा रह गया, तो भैया जी डिलीवरी देनी लेनी पड़ेगी। ऑप्शन बाय किया है कॉल तो डिलीवरी लेना पड़ेगी आपको, कहां से पैसा लेके आओगे आप? तो बढ़िया मार्जिन मेंटेन कर रहे थे, पोजीशन खड़ी थी, अब भैया डिलीवरी लेना पड़ेगी। तो पॉइंट जा है कि भैया जी इस झंझट में पड़ना ही नहीं है, पड़ना ही नहीं है। हमने आपको अपने दोनों फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स में पढ़ाया है कि भैया फिजिकल डिलीवरी हमें ना तो लेना है ना देना है, एक्सपायरी के दिन आराम से सौदा काट लेना है अथवा उसको रोल ओवर कर लेना है। और सौ बातों की एक बात, हमें स्टॉक्स का एफएनओ करना ही नहीं है। यदि जहां लिक्विडिटी कम होती है वहां इंपैक्ट कॉस्ट ज्यादा होती है। इंपैक्ट कॉस्ट पढ़ाइए हमने आपको, भूलने वाली बात नहीं है, नहीं भूल गए हो तो जाके वीडियो देख लो फिर से। आप तो इंडेक्स एफएनओ करो। इंडेक्स एफएनओ में भैया जी पहले तो लिक्विडिटी बहुत होती है तो आप सौदा काट लोगे। दूसरा, अगर सौदा नहीं भी कटा तो सिस्टम काट देगा, और फिर भी कुछ हुआ तो काहे की डिलीवरी दोगे काहे की लोगे, तो इंडेक्स एफएनओ है। इंडेक्स एफएनओ में तो डिलीवरी का कोई झंझट ही नहीं होता। तो आपको हमेशा जब आप ऑप्शन बाय करोगे तो लिमिटेड लॉस ही होगा, अनलिमिटेड लॉस हो जाएगा अगर आपका स्टॉक्स एफएनओ में डिलीवरी ऑब्लिगेशन आपके सर पे आ गया। ऑक्शन में चले जाओगे, पेनल्टी लगेगी, वो अलग। इस सब झंझट से बचिए भाई साहब। तो भैया जी आप देख लो, एनएसई रूल आज बदल रहा है, लेकिन अपन ने जो फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स में पढ़ा हुआ है वो आज भी वैलिड है, उसमें कोई बदलाव नहीं है। जो ज्ञान आपने प्राप्त किया है वो सदाबहार है, उस पर भरोसा बरकरार रखिए। इसी बीच भैया एक्सेंचर की रिपोर्ट आ गई, भाई साहब मजा नहीं आया, भाई साहब दिमाग खराब हो गया। उन्नीस हजार जॉब निकल रहे हैं भाई साहब, प्रॉफिट भी काट दिया, रेवेन्यू भी काट दिया, बहुत खराब रिपोर्ट है। अब कोई हमसे कहे कि साहब ये आईटी सेक्टर की प्रॉब्लम है, हमने कहा नहीं है ये आईटी सेक्टर की प्रॉब्लम, ये बाइडेन बब्बा की प्रॉब्लम है। उन्होंने जानबूझ के इस प्रॉब्लम को पैदा किया है। भैया जी आपको ध्यान होगा, हम सब कब से कह रहे हैं कि भैया जी ये महँगाई की चुड़ैल को काबू में रखने के लिए आप मंदी का भस्मासुर पैदा कर रहे हो, ये आपकी छाती पे चढ़ के नाचेगा। अब आप देख लो, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल के बाद अब एक्सेंचर भी निकालने लगी। उन्नीस हजार बीस हजार लोग एक एक बार में छटनी कर रहे हैं भाई साहब। इतने लोग जो बेरोजगार हैं, जिन्हीं लोगों ने लग लग के लाइन में बाइडन को सील लगाई थी, बाइडन को वोट दिया था, और दे लो वोट, हम तो कह रहे इन लोगों से भैया मुझे रत्ती भर रत्ती भर जो है सांत्वना नहीं है। रही बात यह है कि आईटी सेक्टर जो है बुरे दौर से गुजर रहा है, ये एक्सेंचर की जो आंकड़े आए हैं वो तो आज आए हैं, लेकिन इसका एंटिसिपेशन मार्केट को पहले से था, मार्केट पहले से ही अनुमान लगाया था। आप निफ्टी आईटी इंडेक्स का चार्ट देख लो तो वो पहले से ही टूट रहा था। तो इस खबर के आने के बाद कितनी गिरावट आएगी वो देखने वाली बात होगी। अभी निफ्टी आईटी सपोर्ट पे अगर वो सपोर्ट टूट गया तो, तो भैया बड़ी दिक्कत हो जाएगी। पॉइंट ये है कि हम आपको खरीदने बेचने की राय नहीं दे रहे, हमारा निवेश आईटी सेक्टर में ध्यान रखिएगा। मुद्दे की बात यह है कि भैया जी ये जो ब्याज दरें बढ़ रही हैं, इनकी आंच, इनकी आंच अब हम सभी तक पहुँचने वाली है। बुरा दौर है, कहा जाता है कि यदि आप नरक से गुजर रहे हो तो बेस्ट चीज आप कर सकते हो वो क्या है, चलते रहो, चलते रहो। तो चलते रहना है भाई साहब। जिस तरह अच्छे दिन कट गए उसी दिन ये बुरे दिन भी गुजर जाएँगे। निश्चिंत रहिएगा, चार्ट महालक्ष्मी जी की शरण में बैठे रहने का उनका मार्गदर्शन और कृपा बनी रही तो पैसा अपने आप बनेगा। एक दो महीने का बात है भाई साहब, बुरा समय है, वित्त वर्ष पैसे भी खत्म हो रहा है, लिक्विडिटी मार्केट में है नहीं, टाइम पास हो रहा है, आराम से एक दो सप्ताह निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं, बुरा समय है, निकल जाएगा। अब दोस्तों नॉर्मली जो शेयर मार्केट में ऑप्शन ट्रेडिंग होती है उसमें लोगों को ये चीज मालूम है सबको कि जो सेल करते हो आप ऑप्शन तो आपकी क्या होता है, जीतने की संभावना बहुत अधिक होती है। बट दिक्कत क्या होती है कि लॉस अनलिमिटेड हो सकता है, कितना भी लॉस लग सकता है। तो यही डर रहता है ऑप्शन सेलिंग में। लेकिन कुछ आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी ऐसी होती है जिसके माध्यम से जीतने की संभावना भी अधिक होती है और लॉस भी लिमिटेड हो जाता है। कब लिमिटेड होता है? सौदा खड़ा करते समय ही लिमिटेड लॉस की गारंटी हो जाती है। तो वो जो आचार्य चाणक्य की कॉम्प्लेक्स हेजिंग स्ट्रेटजीज है, वही हम कवर करेंगे अपने कोर्स आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। आप में से जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो खास तौर पे ऑप्शन कोर्स लिया हुआ है जिन्होंने, वो आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स ज्वाइन करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके उसे ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।